Hello friends, welcome to my official YouTube channel. बहुत से स्टूडेंट का ये मेल आया है कि आप बताइए ATC की 2nd लिस्ट आएगी, एयरपोर्ट ऑपरेशन की 2nd लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी। तो इसका सिंपल सा जवाब है yes. As per the recruitment of 2018, अगर हम 2018 के रिक्रूटमेंट को एनालिसिस करें तो वहाँ पर ATC की 2nd लिस्ट आई थी और एयरपोर्ट ऑपरेशन की 2nd लिस्ट भी आई थी और थर्ड लिस्ट भी आई थी। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पर एज अ प्रूफ। आपको ये नहीं लगेगा कि ऐसा तो नहीं है कि यहाँ कुछ भी बोल दिया। जी नहीं, 2018 में जो रिजल्ट आया वो हम आपको यहाँ पर शो करा देते हैं, देख लीजिए आप, उसके बेसिस पे हम आपको बताते हैं लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी। उससे पहले आपको ये बता देते हैं, जो भी स्टूडेंट अभी मैसेज कर रहे हैं उनका मैसेज आता है कि सर मेरा लिस्ट में नाम नहीं, उसके बाद भी पुलिस वेरिफिकेशन हमारे पास आ रहा है, पुलिस वेरिफिकेशन क्यों हो रहा है। तो देखिए ये कंपनी के नॉर्म्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, कुछ कुछ चीज़ों में उनको ज़रूरत पड़ती है तो वो वेरीफाई कराते हैं, उसके लिए आपके पास पुलिस वेरिफिकेशन आता है। और फाइनल रिजल्ट आप सबको पता है, ATC का भी आ चुका है, एयरपोर्ट ऑपरेशन का भी आ चुका है। फाइनल रिजल्ट जो आया है उसके बाद अपॉइंटमेंट लेटर्स भी रिलीज़ कर दिए गए हैं, सबके मेल पर आ चुके हैं, ज्वाइनिंग भी स्टार्ट हो गई है। किसी का 11 मई मिला है, किसी को 10 मिला है, किसी का 13 है, किसी का 15 मई के बाद मिला है। ऑलमोस्ट सबका ज्वाइनिंग लेटर जो है, ज्वाइनिंग जो है सबका स्टार्ट हो चुका है। अब बात करते हैं क्या इसकी 2nd लिस्ट आएगी। तो ये आपके सामने हम स्क्रीन पर आपको दिखा देते हैं, आप ये देख लीजिए। यहाँ पर ये हम बात कर रहे हैं 2018 की। 2018 में जो आपका रिक्रूटमेंट हुआ था 2018 में, वहाँ पर ATC का जो कट ऑफ जनरल कैटेगरी का गया था वो गया था 87, ये रिटन एग्जाम का कट ऑफ था। उसके बाद फाइनल लिस्ट आई थी, जो फाइनल मेरिट लिस्ट आई थी उसमें कट ऑफ गया था आपका 90.019 जनरल कैटेगरी का। उस टाइम पर EWS एप्लीकेबल नहीं था, इस बार तो EWS भी है। तो इस बार आपको पता है कि कितना कट ऑफ गया है, 95, 95 के अराउंड है कुछ, 95.65 या 0.06 कुछ ऐसे ही है। EWS का गया है 91। तो अगर आप ये मान के चलिए आपका 90 प्लस स्कोर है, अगर 92 प्लस है तो बहुत अच्छे, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, फिर भी 90 प्लस स्कोर है तो आपके चांसेस हैं 2nd लिस्ट में नाम आने का। देखिए क्यों, क्योंकि जो आपका 2018 में रिक्रूटमेंट हुआ है ये आपके सामने इधर लेफ्ट साइड में है, ये फाइनल मेरिट लिस्ट है, और उसके बाद ये राइट साइड में जो है ये आपका 2nd लिस्ट है। अब आप देखिए 2nd लिस्ट में टोटल 43 कैंडिडेट्स बुलाए गए हैं, 43 कैंडिडेट्स, और ये अच्छा खासा नंबर होता है। 43 कैंडिडेट्स 2nd लिस्ट में बुलाए गए हैं और इनका जो कट ऑफ गया था वो जनरल का हो गया था 89। तो अगर हम मान के चलते हैं जनरल का 95 है, एक नंबर कम भी होता है 94, और EWS का 90 होता है। तो अगर आपने EWS कैटेगरी से अप्लाई किया और अगर आपका 90 के आसपास स्कोर है, या हो सकता है नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका बढ़ जाए, या फाइनल मेरिट लिस्ट में भी अगर आपका 90 के आसपास स्कोर है तो आपके चांसेस हैं 2nd लिस्ट में नाम आने के। अब क्या होता है, क्या रीज़न होता है, कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो बोलते हैं हमको ATC नहीं ज्वाइन करना, हमको एयरपोर्ट ऑपरेशन में जॉब करनी है, वो उधर स्विच कर जाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो बोलते हैं हमको ज्वाइन ही नहीं करना है, वो ज्वाइन ही नहीं करते हैं, कोई भी उनका पर्सनल रीज़न हो सकता है, नहीं ज्वाइन करते हैं, कुछ ज्वाइन करते हैं उसके बाद छोड़ देते हैं, हो सकता है कहीं और अच्छी जगह उनका सिलेक्शन हो जाए। तो इस वजह से क्या होता है, फिर जो वैकेंसीज अनाउंस करी जाती हैं वो वैकेंट रह जाती हैं, तो वहाँ पर फिर ये सेकंड लिस्ट रिलीज़ करते हैं। तो ये सेकंड लिस्ट है 2018 की, 43 कैंडिडेट्स बुलाए गए थे सेकंड लिस्ट में, ठीक है। अब हम बात करते हैं एयरपोर्ट ऑपरेशन की। तो एयरपोर्ट ऑपरेशन में आप देखिए यहाँ पर सेकंड लिस्ट भी आई है और थर्ड लिस्ट भी आई है। तो जो इसका फाइनल रिजल्ट आया था एयरपोर्ट ऑपरेशन का, इसमें आपका कट ऑफ देखिए जनरल का था 98, सेकंड लिस्ट आई जनरल का कट ऑफ हो गया 97 और थर्ड लिस्ट आई जनरल का कट ऑफ हो गया 96। मतलब आप ये मान के चलिए एक या दो नंबर का ही फर्क आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता है। तो अगर आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट जो रिलीज़ करी गई है उसके आसपास नंबर हैं, एक दो नंबर आगे पीछे, तो आपके चांसेस होते हैं सेकंड लिस्ट या थर्ड लिस्ट में नाम आने के। अब यहाँ पर थर्ड लिस्ट इसलिए आई है क्योंकि सेकंड लिस्ट में जो जो बुलाए गए थे स्टूडेंट, उसके बाद भी किसी और रीज़न से दूसरे लोगों ने जो भी है उन्होंने स्विच कर दिया था कहीं और, या वो जॉब छोड़ दी थी, तो इस वजह से वैकेंसीज पूरी नहीं भर पाई थी, तो इसलिए थर्ड लिस्ट भी रिलीज़ करी गई थी एयरपोर्ट ऑपरेशन की। आप यहाँ पर देखिए जो सेकंड लिस्ट आई है एयरपोर्ट ऑपरेशन की, इसमें यहाँ पर टोटल थर्टीन कैंडिडेट्स बुलाए गए, तेरह, और उसके बाद फिर थर्ड लिस्ट आई है यहाँ पर, थर्ड लिस्ट में आपके टोटल फिर से पाँच कैंडिडेट बुलाए गए। तो मैंने बोला आपको, अगर आपके एक दो नंबर आगे पीछे हैं तो आपके चांसेस हैं सेकंड लिस्ट या थर्ड लिस्ट में नाम आने के। तो ये जो आपके सामने स्क्रीन पर है ये 2018 का रिक्रूटमेंट है, 2018 का, उसके बेसिस पर मैंने आपको बताया है कि ATC और एयरपोर्ट ऑपरेशन की सेकंड लिस्ट रिलीज़ करी जाएगी, बिल्कुल करी जाएगी। हो सकता है कि कोई एक बंदा छोड़ दे, अगर कोई एक स्टूडेंट नहीं ज्वाइन करता है तो वो जो वैकेंसी खाली रहती है वहाँ पर सेकंड लिस्ट आती है, फिर वहाँ पर जो भी कट ऑफ देख के जिसका भी मार्क्स हाईएस्ट रहता है उसको बुला लिया जाता है, और कैटेगरी वाइज होता है। अगर ईडब्ल्यूएस में छोड़ा गया है तो ईडब्ल्यूएस में बुलाया जाएगा, अनरिजर्व कैटेगरी से खाली हुआ है तो उसी में बुलाया जाएगा, ओबीसी से है तो ओबीसी से, एससी एसटी से है तो एससी एसटी से। तो सेकंड लिस्ट ज़रूर आएगी, मैंने आपको बता दिया है। इसके रिगार्डिंग और कोई आपकी अगर क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा हमारा LAKSHYA BATCH भी स्टार्ट हो गया है अपकमिंग रिक्रूटमेंट के लिए। Thank you very much and thank you for watching.